हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे थे BA 1st Semester का राजनीति शास्त्र और इसमें यूनिट 2 मैं आपको पढ़ा रहा था। तो इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे भारतीय शासन अधिनियम 1935। संवैधानिक विकास के चरण में ये आपका अंतिम महत्वपूर्ण अधिनियम है। मैंने बताया था ये टॉपिक आपका कंप्लीट होने वाला है। तो इसके बाद हम लोग कुछ और टॉपिक पढ़ेंगे, जैसे मूल अधिकार, प्रस्तावना, जो भी आपके सिलेबस में है उसको हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग भारत शासन अधिनियम 1935 पढ़ते हैं और देखते हैं इसमें कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं। भारतीय शासन अधिनियम 1935, देखिए जब आप इतिहास पढ़ते हैं तो इतिहास में आप पढ़ते हैं कि भाई तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। 1930 में हुआ था प्रथम गोलमेज सम्मेलन, फिर 31 में द्वितीय और 32 में तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ। तो उन गोलमेज सम्मेलनों में हुआ क्या कि भारतीय नेता गए ब्रिटेन और लंदन में तीन गोलमेज सम्मेलन हुए। वहाँ पर ब्रिटिशों से बातचीत के दौरान कुछ मानक तय किए गए, कुछ सुधार लाने की बात हुई। उन सुधारों के आधार पर ही ये अधिनियम पारित किया गया था। तो ये इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड था। चूँकि आपको Political Science पढ़ना है तो ज़्यादा इतिहास में नहीं जाना है। तो मतलब जो तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे उसी के आधार पर ये अधिनियम लाया गया था। और इस अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं हम लोग देख लेते हैं। पहली विशेषता यह है कि भाई संघीय शासन प्रणाली की शुरुआत हुई। भारत में सर्वप्रथम संघीय शासन प्रणाली की नींव रखी गई। संघ की दो, दो इकाइयाँ थीं, ब्रिटिश भारतीय प्रांत और देसी रियासतें। जैसे आज भी हमारे देश में संघ की दो इकाइयाँ हैं, एक केंद्र और दूसरा राज्य। तो उस टाइम भी संघ की दो इकाइयाँ थीं, एक ब्रिटिश भारतीय प्रांत और दूसरा देसी रियासतें। केंद्र में द्वैध शासन की स्थापना हुई, अर्थात केंद्र तथा राज्य इकाइयों के मध्य शक्तियों का विभाजन किया गया तीन सूचियों के आधार पर, संघ सूची, प्रांत सूची और समवर्ती सूची। तो आज भी हमारे संविधान में ये तीनों सूचियां हैं, संघ सूची, प्रांत सूची और समवर्ती सूची, और इनके आधार पर शक्तियों का विभाजन किया गया है केंद्र और राज्यों के बीच। तो वह इसकी शुरुआत आप कह सकते हैं कब हुई, 1935 में। तो जो मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो में कि जो संघ सूची होती है इस पर कानून कौन बना सकता है, केंद्र, सिर्फ और सिर्फ केंद्र बनाएगा। जो प्रांतीय सूची होती है इस पर जो कानून बनाएगा वो राज्य बना सकता है। और जो समवर्ती सूची होती है उस पर दोनों कानून बना सकते हैं, यानी केंद्र भी बनाएगा राज्य भी बनाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए दोनों ने बना दिया, तो मान्य किसका होगा, प्रभावी किसका होगा, केंद्र का। यानी समवर्ती सूची पर दोनों कानून बना सकते हैं, केंद्र भी और राज्य भी। लेकिन अगर दोनों कानून बना देते हैं तो फिर केंद्र का माना जाएगा और राज्य का निष्प्रभावी हो जाएगा, यानी उसका प्रभाव नहीं रह जाएगा। और जब आपातकाल की स्थिति आती है तो प्रांतों पर भी केंद्र कानून बना सकता है। देखिए, सामान्य स्थितियों में प्रांत पर, यानी प्रांतीय विषय जो हैं, प्रांत सूची के जो भी विषय हैं उस पर कानून प्रांत ही बनाएगा। लेकिन अगर आपातकाल लग जाता है देश में, इमरजेंसी की घोषणा कर दी जाती है, तो केंद्र भी कानून बना सकता है। तो कुल मिलाकर कहीं ना कहीं केंद्र मजबूत स्थिति में है, क्योंकि मैंने आपको बताया केंद्र वाले पर तो केंद्र बना ही सकता है, प्रांत पर भी इमरजेंसी में बना सकता है, और समवर्ती सूची में अगर दोनों बनाते हैं तो केंद्र का माना जाएगा। तो ये नियम कब लाया गया, 1935 में, याद रखिएगा। संघ सूची में उनसठ विषय हैं, प्रांतीय सूची में चौवन विषय हैं तथा समवर्ती सूची में छत्तीस विषय शामिल किए गए। और जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो गवर्नर जनरल में निहित थीं, यानी उस समय ये अधिनियम जब आया उसमें जो अवशिष्ट का मतलब जो बची कुची शक्तियाँ, यानी सारी शक्तियाँ लगभग तीन हिस्सों में बांट दी गई, संघ, प्रांत और समवर्ती। लेकिन कुछ विषय, कुछ शक्तियाँ बची थीं तो उसको गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया कि उस पर कानून गवर्नर जनरल खुद बनाएगा। जैसे आज हमारे देश में अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र में निहित है। अब संघीय सूची में कौन कौन से विषय थे? विदेशी, कार, मुद्रा, नौसेना, थल सेना, वायुसेना, जनगणना जैसे विषय थे। प्रांतीय सूची में पुलिस, प्रांतीय लोक सेवा, शिक्षा, यानी शिक्षा से संबंधित कोई कानून बनाना है तो राज्य बनाएगा। समवर्ती सूची में दंड विधि और प्रक्रिया, सिविल प्रक्रिया, विवाह और विच्छेद। विवाह विच्छेद का मतलब होता है तलाक, तो इनसे संबंधित कोई कानून बनाना है तो दोनों बना सकते हैं, यानी केंद्र और राज्य दोनों बना सकता है। प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त कर दिया गया, प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया। मैंने आपको पिछले अधिनियम में पढ़ाया था उन्नीस सौ नौ, सॉरी, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में कि प्रांतों में द्वैध शासन की शुरुआत की गई। लेकिन इस अधिनियम के तहत यानी 1935 में क्या किया गया कि प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त कर दिया गया और प्रांतों में स्वायत्तता का प्रावधान किया गया। स्वायत्त का मतलब अपने आंतरिक मामले में वे स्वतंत्र हैं। इसके तहत उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई। इस अधिनियम के द्वारा भारत परिषद को समाप्त कर दिया गया। उन विवादों एवं निपटारों के लिए संघीय न्यायालय अंतिम न्यायालय नहीं था, अंतिम अपीलीय न्यायालय प्रिवी काउंसिल था। बर्मा, जिसको आज म्यांमार कहते हैं, उसको भारत से अलग कर दिया गया उन्नीस सौ सैंतीस में, यानी बर्मा भी भारत में था तो उन्नीस सौ सैंतीस में, यानी इसी अधिनियम के तहत 1935 के अधिनियम के तहत दो साल बाद बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया।
प्रांतीय विधानमंडलों का विस्तार किया गया। प्रांतों में ग्यारह में से छः विधानमंडलों में दो सदनों की व्यवस्था की गई। जैसे आज हमारे प्रांतों में दो विधान सभाएं होती हैं, दो विधानमंडल होते हैं, एक आपका जैसे विधानसभा, एक विधान परिषद। तो ऐसे उस टाइम भी किया गया। जैसे असम में दो सदन थे, बंगाल में भी दो थे, बिहार में, बम्बई में, मद्रास में एवं संयुक्त प्रांत। संयुक्त प्रांत जिसे आज उत्तर प्रदेश कहते हैं, इसको पहले संयुक्त प्रांत कहा जाता था। तो ये जो छः प्रांत थे इनमें द्विसदनीय व्यवस्था की गई, यानी दो सदन होते थे। जैसे आज हमारे देश में लोकसभा, राज्यसभा है, ऐसे इन प्रांतों में भी हुआ करते थे। इसके अंतर्गत मुद्रा एवं साख पर नियंत्रण के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई। तो ये भी याद रखिएगा, एक अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई। किस अधिनियम के तहत? 1935 के अधिनियम के तहत। दलित जातियों, महिलाओं, मजदूर वर्ग के लिए अलग से निर्वाचन की व्यवस्था की गई। मताधिकार का विस्तार हुआ, लगभग 10% जनसंख्या को मत का अधिकार प्राप्त हुआ। फिर इसने न केवल फेडरल लोक सेवा आयोग की स्थापना की, बल्कि प्रांतीय लोक सेवा आयोग और दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग की भी स्थापना की। तो इस संबंध में याद रखिएगा, मैंने आपको कहा था लोक सेवा आयोग की स्थापना किसने की थी, किस अधिनियम ने, तो 1919 के लोक सेवा आयोग। लेकिन अगर फेडरल लोक सेवा आयोग की बात करें, संयुक्त लोक सेवा आयोग की बात करें, प्रांतीय सेवा आयोग की बात करें, तो इसकी स्थापना 1935 के तहत हुई थी। तो दोनों में अंतर है। तो ये आपका अधिनियम था 1935 का, और ये आठ मिनट की वीडियो है लगभग, तो ये कंप्लीट हो गई आपकी। और इसमें अब एक छोटा सा अधिनियम है, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था, उसको आप कहेंगे तो पढ़ा दूंगा, या तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब मान के चलिए आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया, यानी संवैधानिक विकास का चरण जो था, Stages of Constitutional डेवलपमेंट, ये आपका कंप्लीट हो गया। तो इसके बाद जो भी टॉपिक हैं आपकी यूनिट के अनुसार, आपके सिलेबस के अनुसार, उसको हम लोग पढ़ेंगे। वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।